दिन के उचाले में और रात के अंदिरे में हर अप्राद पर है हमारी कड़ी नजर जुर्म के हर कबर से कराएंगे आपको रूब रूब स्वतंत्रता दिवस से पहले दिल्ली में द्वारका जिला पुलिस ने अवैध हत्यार की बड़ी खेव बरामत करते हुए मुफीद नामक शक्स को गिरफतार किया है यह पुलिस को चक्मा देने के मकसद से गुबारा विकृता बंकर गैंग्स्टरों को हत्यारों की सप्लाई करता था आरोपित से पुछताच में पुलिस को पता चला की स्वतंत्रता दिवस से पहले अपराधी दिल्ली में बड़ी वार्दात अंजाम देने की ताक में थे जिसके लिए उन्हें हत्यारों की जरूरत थी लेकिन इसके पहले की यह खेप अपराधियों तक पहुँचती पुलिस के हाथ लग गई नौ अलग-अलग पैकेटों से पुलिस को 20 पिस्टल बरामद हुए है द्वार का जिला पुलिस उपायुक्ट संतोष कुमार मीर्णा ने बताया की इंस्पेक्टर नवीन कुमार के नित्रित्व में स्पेशल स्टाफ की टीम अवैध हत्यार तसक्री के इस नेटवक पर करीब एक महीने से नजर रखे हुए थी पिछले वर्ष एक मामले में पुलिस ने तीन आरोपितों को पकड़ा था जो स्कूल बैग में पिस्टल लेकर दिल लिया थे तमाम जानकारियों के बीच हेड कॉंस्टिबल रिसमुद्दीन को सूचना मिली थी कि 6 अगस्त को तसकर हत्यार की सप्लाई करने जाफ्रपूर में घुम्मनहेडा मोड के पास आने वाला है उसी सूचना पर ACP ओपरेशन विजह सिंग्यादव की देखरेख में इंस्पेक्टर नवीन कुमार की टीम ने ट्रैप लगाया पुलिस ने जब इसे पकड़ा उस वक्त भी यह रेड लाइट पर गुबबारों के साथ खड़ा था गुबबारों के पकेट के नीचे इसने हतियार छुपा रखे थे संदे होने पर पुलिस ने उसे रोका और तलाशी देने को कहा लेकिन युवक वहां भागने लगा सतर पुलिस कर्मियों ने उसका पीछा किया यूवक ने इस दोरान पुलिस कर्मियों को डराने के लिए पिस्टल भी हाथ में तान ली लेकिन सतर पुलिस कर्मियों ने उसे दबोच लिया उसके हाथ में जो पिस्टल थी उसमें चार राउंड गो लिया थी तलाशी के दौरान पुलिस को उसके पास से 19 पिस्टल मिले सभी पिस्टल बैलून के पैकेट में छिपा कर रखे गए थे पुलिस के अनुसार आरोपित मुपीद उत्तर प्रदेश के मतुरा स्थित चौकी बांगर गाउं का रहने वाला है इसके खिलाफ कोशी कला थाना में हत्या के प्रयास का मुकदमा भी दर्ज है आरोपि को जाफ्रपूर कला इलाके में पकड़ा गया है पुलिस अब आरोपित से पूछताच कर यह पता करने में जुटी है कि यह खेप किस बदमाश को सौपी जानी थी और अभी तक किसने दिल्ली में कितनी बार पिस्टल की खिप पहुंचाई है मामले की परताल जारी है DCP ने बताया कि हत्यार सप्लायस की चेन को तोड़ने के लिए लगातार स्पेशल स्टाफ की टीम धरपकड कर रही है इस अभियान में अब तक साथ लोगों को गिरफतार किया जा चुका है 33 हत्यार बरामद हुए है संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क क्राइन कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेश में हो सकता है रहे हर पल चौकस और साथ ही क्राइन की खबरों से अपडेट रहने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना न भूले